Hi guys, what's up? Welcome back to today's video. This is Sonia and we are watching Sovik's vlog. So guys, आज की वीडियो है उन स्टूडेंट्स के लिए जो Australia से Masters करना चाहते हैं। तो गाइज सबसे पहला तो देखिए, वैसे तो अगर आप लोग you know Masters कर रहे हैं और Australia कंट्री आपने ऑलरेडी डिसाइड कर ही ली है तो सेकंड थॉट बनता ही नहीं है। बट ये है कि हाँ, अगर आप लोग अभी भी सोच रहे हैं कि भाई Australia से करें या किसी और कंट्री से हम लोग Masters करें, तो वैसे मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई है जिसमें मैंने यही बताया कि वाई टू चूज़ Australia, तो उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग देख सकते हैं। बट जनरल मैं आप लोगों को बता देती हूँ, देखिए अगर आप लोग Australia से Masters करते हैं तो गाइस पहली चीज़ तो ये कि Australia आप लोगों को काफ़ी सारी जो कोर्सेज है वो प्रोवाइड करवाती है और Australia की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो टॉप यूनिवर्सिटीज़ में से आती हैं। Australia में अगर आप लोगों को रहना है तो ऑफकोर्स जो वेदर है वो काफ़ी अच्छा वेदर है, you know बहुत ज़्यादा ना तो ठंडा है और ना ही बहुत ज़्यादा वार्म है, तो परफेक्ट वेदर है। बट यस, अगर आप किसी ठंडी जगह पर रहना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप किसी और कंट्री को चूज़ कर सकते हैं। एंड यहाँ पर क्या है ना, देखिए जब आप लोग स्टडी करते हैं तो आप लोगों को वर्किंग राइट्स भी होते हैं, तो आप लोग अपनी स्टडी के साथ साथ काम भी कर सकते हैं और कुछ हद तक जो है अपनी फ़ी वगैरह निकाल सकते हैं। एंड गाइज अनदर पॉइंट ये कि आपकी जो स्टडी है वो फिनिश होने के बाद Australia आप लोगों को post study work visa भी प्रोवाइड करवाता है। तो उसमें ये कि आप लोगों को फुल वर्किंग राइट्स होते हैं, आप लोग बिल्कुल जॉब कर सकते हैं, काम कर सकते हैं। एंड then अगर आप लोग PR के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप लोगों का वो पाथवे भी Australia में कंपैरेटिवली थोड़ा सा ईजी होता है। तो ये काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं Australia में स्टडी करने के। Obvious quality education Australia provide करवाता है। तो चलिए गाइस अब बात करते हैं कि अगर आप लोगों को Australia से Masters करनी है तो उसके लिए बेसिक क्या क्या रिक्वायरमेंट है। तो मैं जनरल रिक्वायरमेंट्स की बात करूँ, देखिए कुछ रिक्वायरमेंट डिपेंड करती है यूनिवर्सिटी टू यूनिवर्सिटी या फिर आपके कोर्स के ऊपर। तो अगर आप जनरल बात करें तो ऑब्वियस अगर आप Masters करना चाहते हैं तो आप लोगों के पास अपनी होम कंट्री से होनी चाहिए वैलिड बैचलर्स की डिग्री, ठीक है। ये हो गई सबसे फर्स्ट और मोस्ट इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट। फिर यह है कि आप लोगों को जो सेकंड रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल करनी होती है and that is your English language test का जो रिजल्ट है वो आप लोगों को देना होता है। अब यूजुअली जो इसका स्कोर है वो 6.5 ओवरऑल होता है, but again you can check with your particular university and your particular course. कुछ की रिक्वायरमेंट 7 भी होती है देखिए, तो इसीलिए मैंने बोला कि general 6.5 most of the courses में ये लोग डिमांड करते हैं, बट आप हमेशा अपनी यूनिवर्सिटी और अपने कोर्स के साथ क्रॉस चेक कर सकते हैं कि उनकी रिक्वायरमेंट क्या है। सो गाइज मेन तो देखिए यही दो रिक्वायरमेंट होती हैं, बाकी तो जब देखिए आप लोग अप्लाई करते हैं यूनिवर्सिटीज़ में और उस टाइम पर फिर ये होता है कि आप लोगों को you know interview के लिए प्रिपेयर करना होता है, जीटीई के लिए प्रिपेयर करना होता है, और अगर आपका जो जीटीई है, GTE is your genuine temporary entrance test, या आप लोगों को लिखना होता है स्टेटमेंट ऑफ पर्पस, जिसमें मेनली आप लोगों को यही बताना होता है कि भाई आप लोग Australia से Masters क्यों करना चाहते हैं, आपने ये पर्टिकुलर कोर्स क्यों चूज़ किया है, Australia को क्यों चूज़ किया है।
तो ये आप लोगों को देना होता है। एंड then जब आपका ये सब कंप्लीट हो जाता है, आपके पास ऑफर लेटर आ जाता है, तो फिर आपकी जो Masters करने की रिक्वायरमेंट होती है Australia में, वो होती है वैलिड वीज़ा, जो होता है student visa, that is sub class 500। तो अगर आपके पास ये सारी चीज़ें हैं तो आप Australia आकर के यहाँ पर Masters कर सकते हैं। Now guys there is another thing कि Australia में जो Masters करते हैं मेनली, तो Masters भी यहाँ पर ना दो टाइप की होती है। एक होती है मास्टर बाय कोर्स वर्क और दूसरी होती है मास्टर बाय रिसर्च। तो अगर उनके ड्यूरेशन की बात करें देखिए, तो जो मास्टर बाय कोर्स वर्क है उसका ड्यूरेशन यूजुअली डेढ़ साल से लेकर के दो साल तक का होता है। और जो मास्टर बाय रिसर्च है that depends कि आप लोगों का किस टाइप का रिसर्च वर्क है, तो वो दो साल या उससे कुछ एक्स्ट्रा भी हो सकता है। It's totally depend upon your research work. Now अब ये कि जब आप लोग Masters स्टार्ट करते हैं तो कैसे आप लोगों का जो कोर्स है वो आगे बढ़ता है। तो देखिए, अगर आप Masters बाय कोर्स वर्क में हैं तो डेफिनेटली आप लोगों को यूनी जाना होगा, जो भी यूनी के डेज हैं वो आप लोगों को यूनी जाना होगा, आप लोगों को असाइनमेंट करने होंगे एंड फिर जो भी आप लोगों का फाइनल असेसमेंट होता है, टेस्ट होता है, एग्जाम्स होता है, वो आप लोगों को देना होगा। लेकिन हाँ, अगर आप मास्टर बाय रिसर्च करते हैं तो उस केस में यूनी कंपलसरी नहीं होती है। उसमें आप लोगों को actually you know at the end तो आप लोगों को देखिए थीसिस सबमिट करने होते हैं, आप लोगों को अपना रिसर्च वर्क करना होता है, वो आप लोग किसी भी तरह से कर सकते हैं एंड आप लोगों को you know time to time presentation देनी होती है। तो ये थोड़ा सा प्रोसेस जो है वो डिफरेंट होता है मास्टर बाय रिसर्च और मास्टर बाय कोर्स वर्क में। Now guys अब बात करते हैं कि Australia में वो कौन से पॉपुलर कोर्सेज हैं जिनके लिए मोस्टली लोग आते हैं। देखिए, वैसे तो इट्स कंप्लीटली योर चॉइस, आपका जो भी फील्ड ऑफ इंटरेस्ट है, एरिया ऑफ इंटरेस्ट है, आप उसमें Masters कर सकते हैं। बट जनरली जो यहाँ पर लोग आते हैं वो देखिए आते हैं एमबीए करने के लिए, Masters of business administration या फिर Masters ऑफ IT के लिए आते हैं, Masters ऑफ अकाउंटिंग काफ़ी फेमस है, मास्टर ऑफ फाइनेंस काफ़ी फेमस है, मास्टर ऑफ नर्सिंग के लिए लोग आते हैं, या फिर आते हैं मास्टर ऑफ हेल्थ साइंस या masters in social work, masters of data science, masters of cyber security, masters of computer science, masters of engineering. Now guys अब हम बात करेंगे Australia की यूनिवर्सिटीज़ के बारे में। तो देखिए Australia की कुछ यूनिवर्सिटीज़ जो कि टॉप हंड्रेड में हैं, जो टॉप यूनिवर्सिटीज़ हैं, तो देखिए इट्स अप टू यू कि अगर आप Australia की बेस्ट यूनिवर्सिटीज से स्टडी करना चाहते हैं तो बिल्कुल मैं आप लोगों को यूनिवर्सिटीज़ के नेम बताऊंगी, आप उनमें से चूज कर सकते हैं। हाँ, कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनकी फीस कंपैरेटिवली कम होती है, जो कि काफ़ी लोग क्वेश्चन करके पूछते रहते हैं कि चीप यूनिवर्सिटीज़ कौन सी हैं। तो कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनके मैं आप लोगों को नेम बताऊंगी जो कि कंपैरेटिवली अफोर्डेबल हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं टॉप यूनिवर्सिटीज़ की। तो टॉप यूनिवर्सिटीज़ के अंदर आती हैं the Australian National University, University of Melbourne, University of Sydney, University of New South Wales, University of Queensland है, Monash University, University of Western Australia, University of Adelaide, University of Technology Sydney, University of Wollongong, RMIT University. तो ये कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं जो कि टॉप यूनिवर्सिटीज़ हैं Australia की, जहां से अगर आप चाहें तो अपनी एजुकेशन ले सकते हैं। Now next हम बात करते हैं अफोर्डेबल यूनिवर्सिटीज़ की, यानी कि वो यूनिवर्सिटीज़ जिनकी फ़ी कंपैरेटिवली कम मानी जाती है। सो गाइज वो हैं University of Sunshine Coast, University of Southern Queensland, Charles Darwin University, Western Sydney University, Charles Sturt University, Southern Cross University, Australian Catholic University, Griffith University, Torrens University, University of Canberra, University of Newcastle, Federation University Australia. तो ये कुछ यूनिवर्सिटी हैं जो कि कंपैरेटिवली अफोर्डेबल मानी जाती हैं। Guys you can always check the fee. देखिए वैसे फ़ी कभी कभी you know बढ़ती घटती रहती है, तो मैंने जो आप लोगों को भी डेटा बताया है वो है 2023 के अकॉर्डिंग बताया है। You can always check the fee. जब आप लोग यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाते हैं तो उस पर ऑलरेडी सारी डिटेल लिखी होती है, कोर्स की डिटेल भी, ड्यूरेशन की डिटेल भी और उसकी फ़ी की डिटेल भी। Now guys अब बात करते हैं फ़ी की। जैसा मैंने आपको बताया कि फ़ी ऑलवेज वैसे यूनिवर्सिटी में मेंशन होती है, बट अगर हम you know masters की फ़ी की बात करें तो that depends upon twenty five thousand से लेकर के फिफ्टी थाउजेंड तक Masters की फ़ी होती है। This totally depend upon your course and your university. जो मेडिकल से रिलेटेड देखिए कोर्सेज होते हैं उनकी फ़ी हमेशा हायर साइड पर होती है, तो you can check, but yes ये जो फ़ी है ये ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से लेकर के फिफ्टी थाउजेंड के बीच में वेरी करती है। तो देखिए अगर आप Masters कर रहे हैं और आपकी दो साल की Masters है और ऑन एन एवरेज अगर हम थर्टी थाउजेंड फ़ी माने तो सिक्सटी थाउजेंड की आपकी Masters होगी Australia. एंड then उसके बाद आप लोगों का लिविंग का कॉस्ट भी होता है। तो अभी Australia में रफली पर पर्सन जो लिविंग कॉस्ट गवर्नमेंट भी शो करने के लिए बोलती है that is you know twenty four thousand five hundred and five. तो मान लीजिए पच्चीस हज़ार मान लीजिए आप उसको कि इतना ऑस्ट्रेलियन डॉलर एक साल का लगेगा, तो वो हो गया दो साल का पचास हज़ार ऑस्ट्रेलियन डॉलर, यानी कि साठ हज़ार आपकी फ़ी हो गई और पचास हज़ार आपका लिविंग हो गया। तो ये तो मोटा मोटा है जो आप लोगों का Masters में खर्चा लगेगा। उसके बाद थोड़ा बहुत कुछ ऊपर का खर्चा भी आप लोगों का होगा। सो गाइज ये तो हो गई फ़ी की बात, एक्सपेंस की बात। अब ये है कि अगर आप Australia से Masters करना चाहते हैं देखिए, तो उसके लिए यहाँ पर scholarship के भी ऑप्शंस अवेलेबल हैं। मैंने Scholarships को लेकर भी ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है, उसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, तो you can check after that video. तो गाइज Scholarships जो है वो ऑलवेज आप लोग अप्लाई कर सकते हैं अपना जो भी कोर्स है उसके स्टार्ट होने से पहले। एंड Australia में क्या है ना, काफ़ी सारी डिफरेंट डिफरेंट टाइप की scholarship हैं। तो कुछ scholarship हैं जो कि गवर्नमेंट प्रोवाइडेड हैं और कुछ Scholarships होती हैं जो कि यूनिवर्सिटी प्रोवाइड करती है। Now guys Australian government Scholarships जो हैं वो हैं ऑस्ट्रेलियन अवार्ड, डेस्टिनेशन Australia और कुछ हैं जो कि रिसर्च बेस्ड Scholarships होती हैं। And then the next category is you know university based scholarship, तो वो आप ऑलवेज यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाकर के चेक कर सकते हैं। अब बात करते हैं Masters के ड्यूरेशन में आप लोगों के वर्किंग राइट्स के बारे में। तो जैसा मैंने आप लोगों को बताया कि Australia से स्टडी करने का ये एक बेनिफिट है कि आप लोग अपनी स्टडी के ड्यूरेशन में काम कर सकते हैं। तो यहाँ पर Masters के स्टूडेंट्स के लिए जो वर्किंग राइट्स हैं that is 48 hours per fortnightly. अगर आप मास्टर बाय कोर्स वर्क में हैं तो आप लोग काम कर सकते हैं 48 आवर्स पर फोर्टनाइटली, लेकिन अगर आप मास्टर बाय रिसर्च में हैं then you can work unlimited. लेकिन हाँ, अगर आप लोगों के सेमेस्टर्स ब्रेक हैं, यूनिवर्सिटी ब्रेक हैं, तो उस टाइम पर आप लोगों को अनलिमिटेड वर्किंग राइट्स होते हैं, चाहे आप मास्टर बाय रिसर्च में हैं या मास्टर बाय कोर्स वर्क में। Now guys dependent की बात करते हैं कि अगर आप लोग मास्टर बाय कोर्स वर्क में हैं और आपके साथ आपका पार्टनर है, आपका डिपेंडेंट है, तो गाइज आपका जो डिपेंडेंट है वो अनलिमिटेड वर्किंग आवर्स के लिए अलाउड है, उनके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस नहीं है 48 आवर्स पर फोर्टनाइटली वाले। And guys after your master, जब आप लोग की मास्टर्स कंप्लीट हो जाती है उसके बाद आप लोग अप्लाई कर सकते हैं post study work visa, that is sub class 485। तो इसका जो ड्यूरेशन है वो डिपेंड करता है तीन साल से लेकर के पाँच साल तक का। गवर्नमेंट ने कुछ स्पेसिफिक कोर्सेज और यूनिवर्सिटीज़ की जो लिस्ट है वो ऑलरेडी प्रोवाइड की हुई है, उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग चेक कर सकते हैं। तो अगर आप लोगों की मास्टर्स उस कैटेगरी में आती है तो उस केस में आप लोगों को जो you know post study work visa मिलेगा उसका ड्यूरेशन होगा फाइव ईयर्स। सो गाइज जब आप लोग post study work visa apply करते हैं और आप लोगों को वीज़ा मिल जाता है तो उसके बाद आप लोगों के पास फुल वर्किंग राइट्स होते हैं, आप किसी भी कंपनी में काम कर सकते हैं। And when you have you know enough experience तो उसके बाद आप लोग करवा सकते हैं अपना Skills Assessment. अगर देखिए आप लोगों का जो फ्यूचर प्लान Australia में स्टे करने का है तो आप लोग Skills Assessment करवाइए और उसके बाद आप लोग अप्लाई कर सकते हैं अपनी पीआर। पीआर कैसे अप्लाई करनी है, Skills Assessment कैसे करना है, उसके लिए भी वीडियो अवेलेबल है हमारे चैनल पर, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप लोग चेक कर सकते हैं। So that's all for today's video guys. तो ये थी सारी इन्फॉर्मेशन कि आप लोगों को अगर मास्टर्स करनी है Australia से तो आप कहाँ से कर सकते हैं, क्या फ़ी होगी और कितना ड्यूरेशन होगा, और मास्टर्स के बाद आप लोगों के Australia में क्या वर्किंग राइट्स होंगे और क्या आप लोग भी अप्लाई कर सकते हैं या नहीं। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन मैंने कवर की है इस वीडियो में। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। फिर से मिलूंगी आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक बाय बाय, टेक केयर।